वेलकुम बैक टो माइ चैनल कैसे हैं आप सबी लोग और आज मैं आप लोगों के साथ अपना मॉर्निंग से लेकर आफ्टरनून तक का रूटीन शेयर कर रहे हूं जो कि बिल्कुल सिंपल है रूटीन है वो भी बिल्कुल सिंपल है अमारा देसी स्टाइल भी आरी स्टाइल लुटीन शेयर कर रहे हूं बहुत ही सिंपल सा खाना है और आल्रेडी बहुत पहले मैं शेयर भी कर चुके हूं रेस्पेस तो हलका फलका मैं आपको दिखा दूंगी कि किस तरीके से में बना रहे हैं जो लोग नियों जोड़े हूएं तो उनको एक अलग सी सिंपल खाने क तो आज कल पता ने हम लोग को क्या हो गया है डेली पहले हम लोग वीकेंड्स पे ऐसा किया करते थे लेकिन आज कल पदा नहीं सित्की चुट्टियां भी चल रही है उसके सारे जो टफ पेपर थे वह हो चुके हैं अब ईजी ईजी से हैं जिनकी ओल्रेडी वो तैयारी कर तो बहुत सिंपल से पेपर हैं छुटियां सी लग रही है तो हम लोग डेली मूवी वगर लेके बैठ जाते हैं तो इस तरीकी से गदा वगर बिचा के हम लोग ड्राइंग डूम में बैठते हैं और फिर सुबह ले टुपते हैं क्योंकि रात में लेट सोना हो जाता है तो वही सारा घर क्लीनिंग अगरा मैं कर रहे हूं यह जो मैंने कंटेनर स्मगाए हैं इनके लिए मैंने पूछा था किसी के पास है तो इसके रिव्यू क्या है शेयर कीज़े तो बहुत सारे लोग ने बोला कि यह एर टाइट नहीं है तो इनमें हम कुछ ऐसी चीज़े नहीं कि रख सकते हैं जो मतलब जिन में एर टाइट कंटेनर के जरूवत हो दाल होगे रिव्यू करने के सही है और यह कॉमेंट मैंने अमेज़न का जो रिव्यू सेक्शन होता है उसमें भी मैंने सेम कॉमेंट्स पढ़े थे इनका जो बाटल के नीचे एक रैंकिंग टाइप की थ्री लिखा हुआ है तो उसका exactly मतलब क्या होता है अगर किसी को पता हो तो बताना मेरे हिसाब से मैंने जो समझा है कि जितना ज्यादा नंबर उपर होता है तो उतनी ज्यादा ग्लास की क्वालिटी या प्लास्टिक कंटेनर तो उसकी क्वालिटी अच्छी होती है और जितने भी कंटेनर मेरे खाली हुए उन सबको मैंने रिजेक्ट कर दिया है तो यह जो गोल वाले डब्बे है सारे जिनमें औरेंज लिड है वो सारे मैंने रिजेक्ट किया है सारे नहीं हो पाएं फिर भी छे डब्बे के असपास छे या साथ डब्बे रिजेक्ट हो गए काच के डबो से और अगर आपको और अच्छी क्वालिटी के कंटेनर्स पता है काच के और जो एर टाइट वी हो तो प्लीस मुझे बताईए कि जो आप लोग यूज कर रहे हो या आपको पता हो आइधिंक ट्रेयो जो है थोड़ा साइट है लेकिन वो एर टाइट कंटेनर्स कर दो कर दो लोगा है कि अधिर बाइज कर गई। तो कुछ चीजे लेफट ओवर हैं उन सब को मिला के ब्रेकफस्ट हो जाएगा हमारा बागी भूचिया और पराथा यह हमारा ब्रेकफस्ट बन रहा है प्रेकफस्ट हो जाएगा हमारा ब्रेकफस्ट हो जाएगा है जा एक समय तो कि सब दाए हुआ झाला ब्रेकफस्ट हो जै कर uth. हुआ यहिए वेभर हो बूढ़क नोल यहाँ पर मशीन चल रही है मशीन मैंने बालकनी में शिफ्ट कर दिये तो यहां का सारा काम जो हो गया एक मैं लाइट चला लेती हूँ बहुत सारे लोग कॉमेंट कर रहे हैं कि आपने घर नहीं दिखाया घर नहीं दिखाया और उसके बाद आपको दिखाऊं। लेकिन होता है कि आप जब अरेंज करने लगो तो बहुत टाइम लगता है उसमें। मैंने सोचा दस दिन निकल जाएंगे ऐसे ही। तो पहले जो भी है मैं आप लोगों को दिखा देती हूं जैसा भी है अभी। जैसा भी है मैंने सोचा कि मैं शेयर ही कर लेती हूं। तो यह तो मैंने दिखाई दिया था यहाँ पर जो हमने स्टोरेज बनाया है। यह वाला स्टोरेज। यह कटन्स के पीछे यूँ ही रहेगा। इसके नीचे यहाँ पर हमने पेंट वगरा भी सब करवा लिया है। तो यह बहुत अच्छा सा एक क्यूब टाइप का बनके तयार हो गया है। देखने में भी बहुत अच्छा सोबर लग रहा है। और इसके अंदर ठेर समान आया है। बहुत सारा समान आ गया है। कितना समान आया है वो मैंने अल्रेडी जो क्लीनिंग वगरा की वीडियो थी उसमें शेयर किया है। बहुत सारा समान इसके अंदर हमने स्टोर कर लिया है। उसके बाद दूसरा चीज हमने क्या किया है। यह दया ना देखो ऐसे पनिया लगा के चली जाती है है हैंडल में किचन मेरा साफ सुत्रा है काम हो गया है बस जो बरतन वगरा मांच की गई है दया ना वो सब मुझे अरेंच करने है बाकी सब मौनिंग का काम हो रखा है तो यह हमारे कैबिनेट थे और इसके उपर हमने यह एक्स्टेंड करवाए हैं तीन और तो यह तीनों कैबिनेट है इनका टोर मैं नहीं दे रही हूं आज क्योंकि मैं अंदर से इनको मैंने और्गनाईज नहीं किया है जो समयने इस्ट्रा था वो बस मैंने रख दिया है तो अच्छी तरीके से टोर दूँगी जब अच्छी तरीके से और्गनाईज कर लूँगी उसके बाद यह नीचे का पोर्शन है और यह और अगर आपने गौर किया हो तो इनके जो सर्माईका है वो चेंज हो गये है अच्छी जो पहले सर्माईका था मैं आप एक चोटा सा पिक इंक्लूट कर दूँगी कि कैसा था पहले क्योंकि अल्मूस्ट सिमिलर कलर है तो यहां पे जो सर्माईका लगा हुआ था उससे हलका सा मैचिंग करके हमने उपर वाला लगवाया जो अभी लगा हुआ है वो ल करवा देते हैं तो इस सर्माईका को चेंच करवाने के पीछे ना कहानी हो गए एकदम मेरा मूड जो एकदम आफ हो गया था जितनी खुशी से मैं यह सब काम करवा रही थी ना मेरा एकदम मूड आफ हो गया था क्योंकि यह जो सर्माईका अभी लगा हुआ हुआ है यह बहुत जादा बड़ा दिखा रही है किचन को उस रूप से तो बहुत अच्छी है लेकिन यह गंदी बहुत जल्दी जल्दी होगी तो अगर मेरे दिमाग में कहीं भी पहले जरा सा यह होता कि मुझे पूरी सर्माईका चेंच करवानी है तो मैं अपनी पसंद से अपना ल और इसी वज़े से हम जो पुरानी सर्माईका थी उससे मैचिंग करने के लिए यह कलर लेकिया है और उसके बाद जब यह लग गया तो इससे मैचिंग करने के लिए सारा हमको उसी कलर का करना पड़ा मेरा इतना मूड खराब हुआ था इतना मूड खराब हुआ था न मैं दूर से दिखाती हूँ, यह actually white type का color है, तो थोड़ा सा camera में वो करेगा, blur type का करेगा, चमक shine जादा देगा, तो वैसे kitchen मुझे काफी अच्छा लग रहा है, जब पूरा लग गया तो फिर मेरा mood थोड़ा ठीक हुआ, बट यह है कि यह गंदा बहुत जल्दी-जल्दी होगा, cleaning, जो है मेरी cleaning का जो काम है न, वो बढ़ गया, तो बस यही करवाया है, और बाकी मैंने balcony में भी करवाया है, कुछ क्योंकि जो washing machine थी न, वो मैंने balcony में shift कर दी है, तो उसका भी मैंने करवाया है, कुछ balcony में भी, वो बाद में दिखाऊंगी, क्योंकि आपने देखा न, फिर मैं किसी और दिन दिखाऊंगी और यहां पर देखिए क्या changes हो गए है वो भी गौर कर लीजिए तो वहां पर मेरे शू रख था जहां पर यह शेल्फ रखा हुआ है यहां पर शू रख था तो शू रख मैंने मशीन की जगा पर shift कर दिया है वहां पर जहां पर शू रख तो इस तरीके से ड्राइंग रूम में तोड़ी जगे दिखने लगी है बालकनी मेरी एकदम कहते हैं लग रहा है कि इसी हो गई है बिल्कुल तो बालकनी में से अलमीरा चली गई तो वह काफी बड़ी सी काफी अच्छी सी दिख रही है बालकनी में काफी changes हो है दिखाऊं उसके बालकनी में बोड लगवाना है switchboard जैसा कि आपने देखा कि मैं machine इधर लेके आई हूँ उसके बाद मैंने pipe से पानी लगाया हुआ है और बाहर कोई na board नहीं है switchboard नहीं है जिसमें हम attach कर सके machine को तो उसके लिए हम एक new switchboard बाहर लगवाना है तो वह final हो जाएगा थोड अच्छा लग रहा है घर, spacious लग रहा है जो एक समान विखरा विखरा सा रहता था न वो चीज़ नहीं लगए क्योंकि जितना भी extra समान था वो हमने अंदर करके रख दिया है और बस छोटे से space को हमना best utilize करने की कोशिश कर रहे हैं कि convenience भी हो रहने में कोई दिक्कत ना हो औ अब भी मैंने जी कंद काटा है तो जी मी कंद बने का rice ज़रूर बनाओंगी दाल, rice बने का बड़ता, जी मी कंद के बड़ते की recipe तो बड़ता बर दिखा दूगी उसमें ज्यादा कुछ नहीं है, एक मिनट में पूरा बड़ता आपको पता चले जाए तो दिखा दूगी और आपको याद होगा मैंने जब सीजन स्टार्ट हुआ था तब मैंने दिखाया था बॉड़ी बटर का मैंगू में और उसी का दूसरा है ये गुड़ी बटर है और लिब में ये वाला ये सच में बहुत अच्छा है अगर आपकी स्किन काफी ड्राई है एस्ट्रा ड्राई नहीं होने देता तो मैंगो वाला मैंने पूरा फिनिश किया और उसके बाद ही देखिए ये भी आदा फिनिश हो चुका है तो ये गुड़ वाइस का डीप हाइड्रेशन बॉड़ी बटर इसका एक मैंगो का था मैंगो वाली की जो स्मेल है मुझे बहुत जादा पसंद है दो डबे मैंने यूज की है इसके तो मैं बनाने जा रहे हूं मसूर की दाल उसके लिए मैं पानी चड़ा दोंगी मसूर की दाल खुली बहुत अच्छी बनती है तो इसमें बनाओंगी स्पाट में उपर से यह उतना साफ नहीं है वितामरी खतम हो गया लेके आओंगी तो इस पॉट में मैं बनाओंगी यहाली जो स्प्लीट वाली मसूर की दाल होती है यह बना हुए तो यह वाली दाल बहुत आसान है यह मेरी मदर इल्लो की रेस्पी है मैंने काफी पेले एक बार शेयर भी किया है है हम लोग जो कुकर में डाल बनाते है और जब हम खुली बनाती है तो उसका स्वाद कुकर वाली दाल से बहुत अलग होता है यह जो मसूर दाल है यह मदरिलो हमेशा खुला हुआ ही बनाती है मतलब बिना कुकर के बहुत अच्छी बनती है और इस दाल में तड़का भी नहीं लगता है तो यहां पर मैंने 4-5 लेसुन की कलियां करके डालना है हींग नमक हल्दी बस इतना ही डालना है और इसमें किसी तरीके का जीरा वगएर का कोई छोंका नहीं लगता है और यह बहुत सूपर डिलिशियस बनके तयार होती है आप लोग ट्राई करके देखिएगा तो बस अब हमें दाल पकने का वेट करना है दूसरी और सबको बहुत पसंद आता है तो जब जिमी कंद उबल जाएगा तो उसकी रेस्पी क्विक्ली मैं शेयर कर लोगी और यह उप्शनल है धनिया आप चाहें तो डाले नहीं तो ना डाले मेरी मदरी लोग कभी धनिया नहीं डालती है बिना धनिया के बनाती है लेकिन है अछिए चर्पराइग По के चाहितना नहीं के बनाता दे यह जै हो जाएं अजीन से बनाती है असकुर्ण और रॉपहर कड़रों बनाता है सबर्स्क्राओ उनिया वतना तो इसको कुट कर लिए लेस्सथा भ refract छूप कर लें जाह सकता उतना हर्म इसको कुट अगर आप नहीं डालना चाहते हैं मेरी मदर इनलो क्या करती है इसमें जो मिर्च लाल मिर्च होती है उसको थोड़ा साग के ओपर जला करके वो डालती है उसका स्वाद और भी अच्छा आता है तो भी डाल सकते हैं मैं आपे ग्रींची ली यूज कर रहे हूं साथी में धनि दनिया पसंद है तो चॉप्ट दनिया एक दम बारी बारी चॉप्ट कर लीजिये इसको अगर उसके बाद यहां पे स्वाद के अनुसार आप एड कर दीजिए नमक साथी इसमें जाएगर सर्सो का तेल तो एक चमच लगबग हमें सर्सो का तेल इसमें डालना है थोड़ा स अत्स part नमलिएशार हो के जाएं किस इसमें तरीके का तர की तरीके सिंसे खाया जाता है तो जब तक बहुत बहुति अ तो बस कितनी जल्दी और कुईकली ये सिंपल सा हमारा लंच बनके तयार हो गया है तो बस ये सिंपल सा और रूटीन टाइप का ही व्लॉग था अज का होफुली पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो प्लीज लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा मैं मिलती हूँ आप से पनी नेक्स वीडियो में तब तक लिए थैंक्स पर वाचिंग टेक केर बाई बाई